खबर जहां पर 9 जून को आएगा UP बोर्ड का रिजल्ट। तो 10वीं और 12वीं का 9 जून को आएगा रिजल्ट। 9 जून को दोपहर 12:30 बजे जारी होगा रिजल्ट। तो ये जानकारी फिलहाल सामने आ रही, 10वीं और 12वीं का 9 जून को आएगा रिजल्ट। 9 जून को दोपहर 12:30 बजे जारी होगा। जिस तरीके से बड़ी संख्या में एक UP बोर्ड की बात करें परीक्षार्थी जिसमें शामिल होते हैं, UP बोर्ड सबसे बड़ा बोर्ड है, लेकिन अब परीक्षार्थियों को इंतजार अपने परीक्षा फल का। अजहर हमारे साथ जुड़ गए। अजहर, एक बड़ा बोर्ड, बड़ी परीक्षा और इंतजार भी अब बहुत कम दिन रह गए हैं।
बिल्कुल आलोक, आपको
जी जी अजहर, अपनी बात रखें।
बिल्कुल बिल्कुल आलोक, आपको बताना चाहेंगे UP बोर्ड 10वीं और 12वीं के नतीजे में अब कुछ ही समय बाकी रह गया है, यानी परसों यानी 9 तारीख को जो रिजल्ट है वो घोषित कर देगा बोर्ड। और लगभग इस बार 2022 की परीक्षाओं की बात की जाए तो लगभग 51,92,689 इनरोलमेंट कैंडिडेट ने इनरोलमेंट किया था, जिसमें लगभग 47,75,749 छात्रों ने परीक्षा दी थी, जिनके परिणाम 9 जून को आएंगे। और इसके अलावा जो परीक्षार्थी हैं वो अपने रिजल्ट को बोर्ड की वेबसाइट upme.education में देख सकते हैं और इसके अलावा SMS के माध्यम से भी जो परीक्षार्थी हैं वो अपना रिजल्ट देख सकेंगे। जी
जी बिल्कुल अजहर, 10वीं और 12वीं का रिजल्ट जो छात्र साल भर परीक्षा करते हैं, मेहनत करते हैं, उन्हें भी कहीं ना कहीं अपने परीक्षा फल का इंतजार रहता है। खासकर कि UP बोर्ड का, अन्य बोर्डों की अगर बात करें तो सबसे ज्यादा जो बड़े पैमाने पर यहां पर परीक्षा का आयोजन किया जाता है, परीक्षार्थी होते हैं। तो अब कहीं ना कहीं 9 जून को आएगा UP बोर्ड का रिजल्ट। अजहर
जी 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 बिल्कुल आलोक, जिस तरीके से UP बोर्ड एक बड़ा बोर्ड है, बात की जाए सीबीएसई या आईसीएसई बोर्ड की तो UP बोर्ड इसके बराबर में काफी बड़ा बोर्ड है और काफी ज्यादा जो परीक्षार्थी हैं वो हर साल इसमें एग्जाम देते हैं। तो कहीं ना कहीं जो बच्चे हैं उनको इंतजार रहता है इस रिजल्ट का। और जो पहला पड़ाव जिसे कह सकते हैं 10वीं की परीक्षा हो या दूसरा पड़ाव 12वीं की परीक्षा हो, तो इसका जो इंतजार है वो बच्चों को रहता है।
जी
फिलहाल 9 जून को जो ये इंतजार है वो खत्म हो जाएगा और जो परीक्षार्थी हैं जो इस 10th और 12th के जो नतीजे हैं वो सामने आ जाएंगे।
जी
जी
बिल्कुल, जो नतीजे आएंगे अजहर, अगर बात करें सामने तो साफ तौर पर एक नकल विहीन परीक्षा कराने का लक्ष्य रखा था सरकार ने और पूरी तरीके से पारदर्शिता बरती गई थी। सीसीटीवी फुटेज से लगाए गए थे सीसीटीवी कैमरे भी, ताकि एक पारदर्शिता दिखाई सके। पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंसी के साथ इस परीक्षा का आयोजन, हालांकि बड़ी चुनौती थी बड़े पैमाने पर, लेकिन वो करके भी दिखाया।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से तमाम सुरक्षा के बीच जो परीक्षाएं हैं वो की गई और तमाम सेंटर्स में क्योंकि कई बड़ी परीक्षाएं होती हैं और कई ज्यादा जो परीक्षार्थी हैं वो इसमें हिस्सा लेते हैं, तो कहीं ना कहीं चुनौतीपूर्ण होता है। लेकिन जिस तरीके से परीक्षाएं की गई निष्पक्ष रूप से और तमाम सुरक्षा के बीच, तो कहीं ना कहीं सरकार के लिए भी ये एक बड़ी चुनौती थी। लेकिन फिलहाल अब दो दिन का समय जो बचा हुआ है और जो इंतजार है छात्रों का वो खत्म होने वाला है और जो नतीजे हैं वो सामने होंगे। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अजहर इस तमाम सारी जानकारी के लिए।
तो 9 जून का दिन जब आएगा UP बोर्ड का रिजल्ट, 10वीं और 12वीं का 9 जून को परीक्षा फल घोषित होगा। लगभग 12:30 बजे के आसपास समय बताया जा रहा है।